Hello and welcome to Maths For Me. इस वीडियो में हम लोग construction chapter chapter number 14 of class 6 के वर्कशीट नंबर 3 के क्वेश्चन नंबर 2 से सॉल्व करेंगे। इससे पहले के क्वेश्चंस यानी क्वेश्चन नंबर 1 का, जिसमें हम लोगों को कंस्ट्रक्ट करना था डिफरेंट एंगल्स यूजिंग कंपास, उसका वीडियो बना हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाकर सर्च करके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो का लिंक दिया हुआ है। यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, इस क्वेश्चन में बोला गया construct an angle of 30 degree using compasses and ruler. Now construct an angle of measure 15 degree using compasses. तो सिंपली हम लोगों को 30 डिग्री पहले बनाने के लिए बोला गया है कंपास का और रूलर का यूज़ करके। तो 30 डिग्री बनाने के लिए एक रे ड्रॉ कर देंगे हम लोग इस तरह से, कुछ किसी भी मेजरमेंट का एक रे ड्रॉ कर दिया हमने। रे ड्रॉ करने के बाद कंपास से ये इस तरह का आर्क कट करेंगे, यहाँ पर आर्क कट कर देंगे हम लोग, इस तरह से आर्क बना दिया। अब आर्क कट करने के बाद ये फर्स्ट कट जहाँ पर हम लोग लगाएंगे, ये जो फर्स्ट कट हुआ है वो 60 डिग्री हुआ है। अब ये 60 डिग्री का हाफ होता है 30 डिग्री, यानी हम लोगों को क्या करना होगा, बाइसेक्ट करना होगा। इसको उतना ही बड़ा रहने दे सकते हैं या थोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं, और इसको बाइसेक्ट कर लेंगे हम लोग इस तरह से यहाँ पर रख के। ये यहाँ कट लगाएं और इधर से कट लगाएंगे, जहाँ पर ज्वाइन हुआ है दोनों कट, दोनों कट जहाँ पर ज्वाइन हुआ है उस पॉइंट को, और ये जो हमने रे बनाया था पहले, रे का नाम मान लेते हैं है ए बी रे, यहाँ पर ए बी रे था पहले, इस रे का ये जो एंडिंग पार्ट है यानी टर्मिनेटिंग पार्ट है उससे ज्वाइन कर देंगे, जो यहाँ पर इंटरसेक्ट किया है पॉइंट, इसको इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। ये हम लोगों का 30 डिग्री का एंगल बन गया। अब 30 डिग्री का एंगल फॉर्म हो गया, इसका नेम इधर दे देते हैं कुछ यहाँ पर सी, यानी कि ये C A B angle form किया है हम लोग का 30 डिग्री के मेजरमेंट का। अब बोला गया है कि now construct an angle of measure 15 degree using compass. तो आप चाहें तो इसी में ही ड्रॉ कर सकते हैं या फिर हम लोग दूसरे एंगल को ड्रॉ कर देंगे। 30 डिग्री का पहले ड्रॉ कर देते हैं, यहाँ पर 30 डिग्री कंस्ट्रक्ट कर देते हैं। 15 बोला गया है 15 डिग्री कंस्ट्रक्ट करने के लिए, तो पहले तो 30 कंस्ट्रक्ट करना होगा। 30 कंस्ट्रक्ट कर देते हैं हम लोग कंपास से लेंगे, इस तरह से कट किए, ये 60 डिग्री हो गया। 60 का हाफ हो जाएगा, यहाँ पर रख के इसको बाइसेक्ट कर देते हैं हम लोग, बाइसेक्ट कर देंगे। ये इधर बाइसेक्ट हो गया और इधर रख के यहाँ इस पॉइंट पर रख के एक और कट लगा दिए। ये मेज़रमेंट कितना हो गया, 30 डिग्री हो गया। 30 हम लोगों को चाहिए नहीं, बोला क्या है 15 डिग्री बोला गया है बाद में कंस्ट्रक्ट करने के लिए। तो ये इसको डैश वाले लाइन से ड्रॉ करेंगे, डॉटेड लाइन से, डॉटेड लाइन से इस तरह करके ड्रॉ कर दिया गया। अब ये डॉटेड लाइन से ड्रॉ किया गया। अब बाइसेक्ट करेंगे इसको, क्योंकि चाहिए हम लोगों को 15 डिग्री, तो सिक्स थर्टी का हाफ होता है 15 डिग्री। इसको बाइसेक्ट कर देते हैं, यहाँ पर रख करके एक कट लगा दिए, फिर यहाँ पर रख के एक कट लगा दिए। ये दोनों कट जहाँ पर मिला है हम लोगों का, ये दोनों कट जहाँ पर मिलेगा, कहाँ पर मिल रहा है दोनों कट, यहाँ पर मिल रहा है कुछ मिड में। इसको ज्वाइन करा देंगे इस तरह से हम लोग, इस तरह से हमने ज्वाइन करा दिया। ये हम लोगों को एक्चुअली में चाहिए। नेम इसका कुछ दे सकते हैं हम लोग, एग्जैक्ट मिड में आएगा। ये 15 डिग्री के मेजरमेंट का एंगल हम लोगों का बन गया। इसका नेम दे सकते हैं, मान लेते हैं यहाँ ए दे दिए, यहाँ बी दे दिए और इधर सी दे दिए। Now next question, question number 3। यहाँ पर बोला गया construct an angle of measure 22 and half degree using compasses and ruler. तो कंपास और रूलर का यूज़ करके 22 एंड हाफ डिग्री हम लोगों को बनाना है। तो 90 डिग्री से हम लोग स्टार्ट करेंगे। 90 डिग्री का अगर बाइसेक्ट कर देते हैं, मतलब 2 से डिवाइड करते हैं, बाइसेक्ट करना मतलब 2 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना। 90 डिग्री का बाइसेक्ट करते हैं तो वो वैल्यू आता है 45 डिग्री, और फिर 45 डिग्री को फिर से बाइसेक्ट कर देंगे, यानी 2 से डिवाइड करेंगे तो 22 आ रहा है यहाँ क्वोशेंट में, रिमाइंडर में 1 आ रहा है, that means 22 whole one by two degree आ गया हम लोग को। तो स्टार्ट करते हैं एक एक करके। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं, कंस्ट्रक्ट कर देंगे एक रे किसी भी मेजरमेंट का, नेम दे देते हैं उसका कुछ, इसका नेम दे देते हैं बी सी, इसका नेम दे दिया गया इस रे का। अब हम लोग 90 डिग्री पहले कंस्ट्रक्ट कर देंगे। 90 डिग्री कंस्ट्रक्ट करने के लिए वर्टेक्स में ये एंड में रखेंगे टर्मिनेटिंग पार्ट में, और इस तरह से आर्क ड्रॉ करेंगे हम लोग। आर्क ड्रॉ कर दिए। आर्क ड्रॉ करने के बाद फर्स्ट कट जो लगाया वो है कितना, 60 डिग्री, सेकेंड डिग्री, और इन दोनों को बाइसेक्ट अगर कर दिया जाए, यहाँ से रख के कट लगा के और यहाँ पर रख के कट लगा के, तो ये बाइसेक्टर जहाँ पर मिलता है वो हम लोग का हो जाता है 90 डिग्री। आपने प्रीवियसली कई वीडियो कई क्वेश्चंस में ये देखा है। तो इसको ज्वाइन करा देंगे। 90 चाहिए नहीं हम लोग को, जो हम लोग को नहीं चाहिए होता है उसको डॉटेड लाइन से दिखाते हैं, इस तरह डैश वाले लाइन से दिखा देंगे।
डॉटेड लाइन से ये 90 डिग्री हम लोग शो कर दिए। 90 का हाफ होता है 45, तो यहाँ पर रख के ये बाइसेक्ट कर देंगे 90 डिग्री को। यहाँ पर रख के इधर आर्क कट कर दिए हम लोग। अब इधर इस एंड पर रख कर आर्क कट कर लेंगे। ये दोनों जहाँ मिले उसको ज्वाइन कर देंगे, ये मिल जाएगा हम लोग को। ये इंटरसेक्ट जहाँ किया इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट किया है और ये वर्टेक्स बी, इसको अगर ज्वाइन कर देंगे तो हम लोगों को मिल जाएगा 45 डिग्री। लेकिन 45 डिग्री भी नहीं चाहिए तो इसको भी डॉटेड लाइन से शो करेंगे, इस तरह से डॉटेड लाइन से शो करेंगे। डॉटेड लाइन से शो कर दिया हमने। अब डॉटेड लाइन से शो करने के बाद अब चाहिए हम लोगों को कितना, 22 एंड हाफ। कैसे मिलेगा, 2 से डिवाइड करेंगे 45 को, यानी बाइसेक्ट करेंगे। फिर से इस एंड में और यहाँ पर रख लेंगे किसको, कंपास को, और इस तरह से कट लगाएंगे। इधर यहाँ कट लगा दिया हमने और इधर इधर से यहाँ से कट लगा देंगे। कट लगाया गया, जहाँ पर ये दोनों कट्स मिले हैं इस पॉइंट पर, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर, इसको हम लोग क्या करेंगे, ज्वाइन करा देंगे और हम लोगों का रिक्वायर्ड एंगल यानी 22 एंड हाफ डिग्री मिल गया। इस तरह से ज्वाइन करा देंगे यहाँ पर, तो हम लोगों को मिल जाएगा कितना, 22 एंड हाफ डिग्री। इसका कुछ नेम दे सकते हैं हम लोग, यहाँ बी सी दिए, इधर ए दे देते हैं। तो ए बी सी एंगल जो हम लोगों का बना है उसका मेजरमेंट कितना है, 22 and half degree. That's all. We will meet again in some other video. Share this video with your friends and keep watching.